तो फाइनली नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में एक और नई internship की वीडियोस में आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूं। और आज के इस वीडियो में बात करने वाले कैसे internship program के बारे में जो आप सभी के लिए बहुत ही वैल्यूएबल होने वाली है। और आज हम बात करने वाले Infosys InStep internship program के बारे में, जो कि Infosys InStep internship ranked as the best internship program five years in a row, मतलब लगातार पाँच सालों में internship की ये internship program को बेस्ट माना गया। तो आप सभी को जरूर apply करना चाहिए, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बता दो कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर apply कर सकता है, चाहे बीसीए है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट है या फिर आप पीएचडी कर रहे हैं, आप सभी यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं, आप सभी यहाँ पर apply कर सकते हैं। और जो सबसे अच्छी बात है, यहाँ पर बहुत सारी एरिया ऑफ इंटरेस्ट है, मतलब जिस भी फील्ड में आपको यहाँ पर internship को करनी है, यहाँ पर पचास से ज़्यादा एरिया होने वाली है। जैसे कि यहाँ पर पाइथन भी होने वाली है, एमएल भी होने वाली है, एआई भी होने वाली है। इसी के साथ यहाँ पर H T M L, C S S, Photoshop, बहुत सारी एरिया है। किसी भी एरिया में जिसमें आपके इंटरेस्ट है उस एरिया में आप लोग यहाँ पर internship कर सकते हैं। इस प्रोग्राम की खासियत यहाँ पर यह कि ये आपको यहाँ पर चूज करने का मौका देती है। जिस भी फील्ड में आप लोग internship करना चाहते हैं, आप चार ऐसे फील्ड को यहाँ पर चूज कर सकते हैं, उसी फील्ड में आपको यहाँ पर internship करने की मौका मिलेगी, जिससे आप लोग अपने नॉलेज को यहाँ पर इन्हेंस कर सकते हैं। उसके बाद इन इस, इस internship को कंप्लीट करने के बाद हो सकता है आपको फुल टाइम जॉब करने का मौका भी मिल जाए, क्योंकि आप सभी को पता होगा Infosys एक बहुत बड़ी प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ी IT company है, जिसमें अगर आप यहाँ पर अच्छे तरीके से internship program को कंप्लीट करेंगे तो आपको जॉब करने का भी मौका मिल सकता है। इसके साथ नया नया चीज आपको यहाँ पर सीखने को मिलेगी, नई नई स्किल्स आप लोग सीख पाएंगे और अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पर इनहेंस कर पाएंगे, जो इन फ्यूचर नो डाउट आपके बहुत ही काम आने वाला है। सो आप सभी जरूर apply कीजिएगा। मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, जिसके लिए सीधे चलेंगे अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ, जहां से मैं आप सभी को Infosys InStep के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर पाऊंगा, कैसे आपको apply करना है, कब तक आपको apply करना है, कौन कौन से फील्ड में आपको internship करने का मौका मिलेगा। तो फाइनली आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे और मैं रोज आप सभी के लिए इसी तरह वीडियोस बनाता रहूं। तो फाइनली हम लोग यहाँ पर ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं, जिसके लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है, जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पर Infosys InStep internship के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। मैं आपको पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ, कैसे आपको apply करना है, कौन-कौन से प्रोजेक्ट में आपको काम करने का मौका मिलेगा। लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रोजेक्ट्स फॉर 2022, ये लेटेस्ट यहाँ पर internship है। पिछले साल भी इसे यहाँ पर लॉन्च किया गया था, जिसके ऊपर मैंने एक वीडियोज भी बनाया था, बहुत सारे लोगों ने भी इसे यहाँ पर देखा है। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, आप सभी को जरूर apply करना चाहिए। थोड़ा सा ओवरव्यू मैं आप सभी को दे दूं, अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल साइट आप देख सकते हैं ये नंबर वन internship program इसे माना गया है। पिछले पांच सालों से लगातार ये internship रैंक कर रही है नंबर वन पे, तो आप समझ सकते हैं बहुत ही अच्छी internship होने वाली है। इसी के साथ तेईस साल से यहाँ पर internship को लॉन्च किया जा रहा है। इसी के साथ दो हज़ार आठ सौ यहाँ पर इंटर्न्स को अभी तक हायर कर लिया गया है। पार्टनर यूनिवर्सिटीज टू हंड्रेड है, केस स्टडीज सेवेंटी है। इसके बाद भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर इनके ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगी, एक बार जाकर के आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। मैंने आपको ऑफिशियल साइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। सो फाइनली अब बात करते हैं आपको apply करना है, तो apply करने के लिए आपको अप्लाइंग लिंक वाले सेक्शन में जाकर क्लिक करना जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, जिसके अंदर एप्लीकेशन प्रोसेस यहाँ पर कुछ इस टाइप का होने वाला है, जिसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्या चीज़ें आपको फॉर्म में फिल करनी होगी। यहाँ पर मैं आपको एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में एक ओवरव्यू दे देता हूँ ताकि आप सभी को यहाँ पर पता लग जाए कि कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इंफॉर्मेशन सेमिनार कैरियर फेयर्स होने वाला है, जिसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है, जिसके बारे में आप लोग यहाँ पर फेसबुक, यूट्यूब या फिर ब्लॉग के थ्रू भी यहाँ पर पता कर सकते हैं। इसी के साथ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा नीचे जाने के बाद अप्लाई टू इन स्टेप, आपको अप्लाई कैसे करना है। To apply for the InStep internship program you will need do is upload your resume and fill out the form here. यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एक न्यूज पेज यहाँ पर खुलकर सामने आ जाएगा, जिसके अंदर आपको अप्लाई करना होगा। तो आइए सबसे पहले अप्लाइंग प्रोसेस ही देख लेते हैं, उसके बाद आगे की बात करने वाले हैं। तो अप्लाई करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, अपने बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी है। जो भी आपके पासपोर्ट में यहाँ पर आपका नाम है उसे आपको यहाँ पर डालना होगा। पासपोर्ट में इसलिए क्योंकि हो सकता है यहाँ पर आप लोगों को आउट ऑफ इंडिया में भी internship करने के मौका मिल जाए। इसी के साथ last name in passport, email address, alternate email address, mobile number, additional phone number, permanent work authentic authorization. इसी के साथ what are you studying and where, कहाँ पढ़ रहे उसके बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल करनी होगी। जैसे कि कितना सीजीपीए है, एक्सपेक्टेड ग्रेजुएशन आपका कब होगा, एकेडमिक कंसंट्रेशन क्या है, करंट एकेडमिक लेवल आपकी यहाँ पर क्या है, what would you like to internship to be. तो मैं आप इसी के बारे में आपसे बात कर रहा था। प्रोजेक्ट प्रेफरेंस सेलेक्ट थ्री प्रेफरेंस, आपको यहाँ पर किसी तीन प्रेफरेंस को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पर आपको ये मौका दिया जा रहा है, आप जिस भी internship में यहाँ पर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं बिग डाटा है, ब्लॉकचेन है, डाटा ट्रांसफॉर्मेशन है, डेटा साइंस है, इसी के साथ मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बहुत सारी यहाँ पर एरिया है, पाइथन है, जावा है। किसी तीन में आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी तीन प्रेफरेंस आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं, जिसके अंदर ही आपको internship करने का मौका दिया जाएगा। तो फाइनली इसके नीचे क्वेश्चन पूछा गया है, when can you intern with us, आप लोग कब यहाँ पर फ्री होने वाले हैं, कब आप लोग internship यहाँ पर इनके साथ कर पाएंगे। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा लगभग लगभग पंद्रह बीस दिन बाद या एक महीना का आप लोग यहाँ पर डेट लीजिएगा। यहाँ पर आप लोगों जैसे अभी यहाँ पर मार्च चल रहा है, मार्च महीने की internship यहाँ पर लॉन्च की गई है, तो आप लोग यहाँ पर अप्रैल या अप्रैल को चूज कर सकते हैं, मई को चूज कर सकते हैं। उसके बाद कब तक करना चाहते हैं इसके बारे में भी आप लोग यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट हो जाती है यहाँ पर आपको अपने रेज्यूमे को यहाँ पर फिल करना होगा। रेज्यूमे में क्या सारी बातें होनी चाहिए एक बार आप लोग अच्छे से जाकर के देख लीजिएगा। चूज फाइल, यहाँ पर आपको अगर कवर लेटर आपके पास है तो उसे भी आप लोग यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं रेज्यूमे में यहाँ पर आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन डालनी है जो सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, क्योंकि रेज्यूमे के बेसिस पर ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है।
तो रिज्यूमे के बारे में उन्होंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है, please make sure your resume includes your relevant past project key skills learn, high school information, keywords which describes your abilities and interest, basically help us to find you. Please do not provide sensitive personal information। मतलब आपके रिज्यूमे में क्या सारी चीज़ें मेंशन होनी चाहिए उसके बारे में इन्होंने बता रखा था। एक बार इस बात को माइंड में रखकर ही आप लोग अपने रिज्यूमे को यहाँ पर बनाइएगा और फिर उसे अपलोड कीजिएगा। तो फाइनली सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद बस आपको सबमिट करना है। तो ये तो कि फॉर्म सबमिशन के बारे में। अब बात करते हैं इसके आगे के बारे में कि कैसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा, क्या प्रोसेस होने वाला है। तो यहाँ पर हमने दो प्रोसेस के बारे में बात कर ली। लिस्ट ऑफ प्रोजेक्ट के बारे में भी मैंने आपको बता दिया कौन कौन से प्रोजेक्ट में आपको काम करना होगा, सारी चीजें मैंने आपको बताई। अब बात करते हैं रिज्यूम इज इवेल्यूटेड। यहाँ पर थर्ड प्रोसेस क्या होने वाला है, once your resume reaches the InStep team, जैसे ही आपकी रिज्यूमे इनके टीम मेंबर्स के पास पहुंचेगी, it will be evaluated by a committee of specialist. यहाँ पर एक कमेटी बनाया गया है जो आपके रिज्यूमे को यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट करेगी। जैसे आपके रिज्यूमे यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट होगी उसके बाद आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट किया जाएगा। तो फाइनली अब आगे की प्रोसेस के बारे में बात करते हैं जो कि स्टेप फोर होने वाला है, जिसके अंदर आपका यहाँ पर टेलीफोनिक इंटरव्यू होने वाला है। तो आपको मैं सभी को बता दूं, यहाँ पर जैसे ही आपका रिज्यूमे सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद आप लोगों को एक टेलीफोनिक इंटरव्यू देना होगा। इन्होंने यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर रखा है जो भी चीजें आप अपने रिज्यूमे में मेंशन करेंगे उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर तैयारी कर लेनी है, क्योंकि उससे रिलेटेड आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोग जो भी स्किल्स अपने रिज्यूमे में मेंशन कीजिएगा वो सारे स्किल्स को आप लोगों को यहाँ पर अच्छे तरीके से एक बार प्रिपेयर कर लेना है, ताकि आप लोग इंटरव्यू में यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएं। तो फाइनली लास्ट स्टेप होने वाली shortlisted candidate receives an offer letter. आपको एक ऑफर लेटर दिया जाएगा। Student confirms receipt of the offer letter. आपको उस ऑफर लेटर को कंफर्म करना होगा। वीजा प्रिपरेशन, अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं, मतलब आपको अगर आउट ऑफ इंडिया भेजा जा रहा है तो आपको यहाँ पर वीजा प्रिपरेशन करना होगा, अराइवल होगा, इंटीग्रेशन होगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इस internship में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर कब तक आपको ये पता लगेगा कि आपकी सिलेक्शन यहाँ पर हो गई है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, फैक में जाना है। फैक में जाने के बाद ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पर फैक में जाकर के देख लेते हैं क्या सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जा रही है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है। आप लोग एक बार इसे भी अच्छे तरीके से जाकर देख लीजिएगा, who can apply, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, how soon will I receive an interview call after I submit the application online. तो एक बात मैं आप सभी को बता दूं, लगभग दो वीक यहाँ पर लगने वाला है, जिसके बाद आपको ये पता लग जाएगा कि आपके यहाँ पर सिलेक्शन हुई है या फिर नहीं हुई है। दो वीक के बाद ही आपको यहाँ पर इंटरव्यू कॉल आने वाली। दो वीक तक आप लोगों को इंतजार करना है और जो भी इंफॉर्मेशन होगी आपके ईमेल के थ्रू आपको सेंड कर दी जाएगी, तो अपने ईमेल के साथ आप लोग यहाँ पर अपडेट रहिएगा। तो सारे इंपॉर्टेंट बात कर ली हमने। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आती है कौन कौन से प्रोजेक्ट है और कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं academic concentration, bachelors, master, MBA और पीएचडी, आप सभी यहाँ पर एलिजिबल होने वाले। अगर आप लोग बैचलर्स के स्टूडेंट हैं, मास्टर्स के स्टूडेंट हैं, एमबीए या फिर पीएचडी हैं, आप सभी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ड्यूरेशन इन वीक्स आप देख सकते हैं कितने वीक का यहाँ पर होने वाला है। पहला यहाँ पर आठ वीक का होने वाला है, सारा जो भी है आठ से ट्वेल्व वीक का होने वाला है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ये ट्वेल्व वीक का होने वाला है, मैक्सिमम ट्वेल्व वीक, उससे ज़्यादा यहाँ पर नहीं होने वाला है। और कम से कम यहाँ पर मिनिमम आठ वीक का होने वाला है, तो आप लोगों को रेडी रहना होगा। इसी के साथ आप देख सकते हैं बैचलर्स मास्टर्स के लिए यहाँ पर कौन कौन से फील्ड यहाँ पर रेडी है, जैसे कि ए I am L में आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, design thinking, industrial design, Adobe X D visualisation में आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, एनालिटिकल स्किल्स, रिसर्च एबिलिटीज में कर सकते हैं, Python, N L P, M L, React, इस सब इन सारी चीज़ों पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारी यहाँ पर एरियाज है, लगभग फिफ्टी प्लस यहाँ पर एरियाज आपको दी गई है चूज करने के लिए, तो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पर चूज करके आप लोग internship में अप्लाई कर सकते हैं। तो फाइनली ये तो हमने बात कर ली बैचलर्स, मास्टर्स और पीएचडी के लिए। अब हम लोग बात करते हैं एमबीए के लिए। तो आप लोग थोड़ी नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर बैचलर्स के लिए मिल जाएगी, जैसे कि वेब बैचलर्स के लिए वेब डेवलपमेंट, एसक्यूएल है, एंड्रॉइड डेवलपमेंट है, कॉटलिन डेवलपमेंट है। तो बहुत ही आसान सारी internship होने वाली है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं अगर एमबीए के लिए, तो एमबीए के लिए आपको सबसे लास्ट में चले जाना है, जहां पर आप देखेंगे जो भी सारी internship की एरिया है वो सारी आपको यहाँ पर बताई जा रही है। साथ ही साथ कितने ड्यूरेशन की होने वाले इसके बारे में भी आपको यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। तो इस तरीके से इस पेज में जाकर के आप लोग एरिया ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हैं, प्रोजेक्ट में जाकर के देख सकते हैं कौन कौन से प्रोजेक्ट में आपको काम करने का मौका मिल सकता है, कौन कौन से प्रोजेक्ट यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल हैं। तो उम्मीद करूंगा सारी प्रोसेस आप सभी समझ चुके होंगे, लेकिन थोड़ी सी भी कंफ्यूजन अगर रह गई तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है, ताकि इस टाइप की छोटी बड़ी अपडेट आपको वहां भी मिलती रहे। और इसी के साथ आप सभी जरूर अप्लाई कीजिएगा, मे भी हो सकता है आप लोगों के यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए, आप सभी को बहुत ही अच्छी कंपनी में काम करने का मौका मिल रहा है, बहुत ही अच्छे स्टाइपेंड को अर्न करने का मौका मिल रहा है, इसी के साथ बहुत नए नए स्किल्स को सीखने का आपको मौका मिलने वाला है जो आपके करियर को बूस्ट कर सकती है। तो इसी के साथ उम्मीद करूंगा आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।